Hi guys, इस Tutorial में हम लोग देखेंगे node of doubly linked list, यानी कि एक डबली Linked List का Node किस तरीके से रिप्रेजेंट हम लोग कर सकते हैं। ठीक है, उसके लिए क्या कोड लिखते हैं वह देखते हैं। तो सबसे पहले आपको एक Node बनाना आना चाहिए डबली Linked List का, तभी तब उसको इंसर्ट करेंगे या फिर उसके बाद डिलीट करेंगे, इसको ट्रेवर्स करेंगे, जो भी चीज़ें होती हैं ऑपरेशंस वो करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको एक Node बनाना आना चाहिए, तभी तो आप इंसर्ट कर पाएंगे। सो Node कैसे बनता है वही हम लोग देखने वाले हैं। क्या कोड आप लिखेंगे जिससे कि आपका एक Node बनेगा। सो, उसके लिए आप एक स्ट्रक्ट Node स्ट्रक्चर आप एक बनाते हैं। ठीक है, I hope कि आप लोगों को स्ट्रक्चर आता होगा सी प्रोग्रामिंग में, ये सारी चीज़ें बेसिक चीज़ें हैं। मुझे उम्मीद है कि आप लोग सी प्रोग्रामिंग अच्छे से जानते हैं, तभी आप Data Structure पढ़ रहे हैं। ठीक है, सो स्ट्रक्ट Node मैंने लिखा हुआ है। Then मैंने इसमें एक वेरिएबल लिखा हुआ है इंट डेटा टाइप का, इन्फो नाम का वेरिएबल है मेरा। यहाँ आप कुछ भी लिख सकते हैं, इंट की जगह आप कैरेक्टर भी लिख सकते हैं, डबल भी लिख सकते हैं, फ्लोट भी लिख सकते हैं, बट सिंप्लिसिटी के लिए मैंने इंटीजर वैल्यू लिया हुआ है और सभी सभी एग्जाम्पल में हम लोग इंटीजर वैल्यू को ही लेकर चलेंगे। ठीक है, बस इतना जान लीजिए कि यहाँ आप और भी डाटा टाइप जो कि कैर और फ्लोट डबल है वो भी ले सकते हैं अकॉर्डिंग टू your need, जो भी आपके प्रोग्राम को चाहिए उसके अनुसार। ठीक है, बट एग्जाम्पल के लिए हमारे लिए इतना काफ़ी है। ओके, उसके बाद हम लोगों ने नेक्स्ट लिया हुआ struct node star prev. Prev हमारा एक पॉइंटर है जो कि स्ट्रक्ट Node टाइप के एड्रेस को होल्ड कर सकता है। स्ट्रक्ट Node स्टार स्टार ये एस्ट्रिस्क ये पॉइंटर है। ठीक है, नेक्स्ट। सो बेसिकली हम लोगों ने क्या किया हुआ है कि एक, एक स्ट्रक्चर बनाया हुआ है जिसमें कि वेरिएबल है इंट इन्फो और दूसरा पॉइंटर है प्रीव नाम का, और एक तीसरा हमारे पास ये जो है ये भी एक पॉइंटर है नेक्स्ट नाम का। ठीक है, इससे क्या होता है, ये जो कोड है ये रिप्रेजेंट करता है एक Node को। तो इन्फो पार्ट में आप इन, ये इंफॉर्मेशन पार्ट है, यहाँ आप क्या रखेंगे, कोई भी इंफॉर्मेशन रख सकते हैं, चाहे जैसे आपने यहाँ इंटीजर इंट डेटा टाइप दिया है तो जाहिर सी बात है कि इन्फो पार्ट में आप कोई इंटीजर वैल्यू भी रख सकते हैं। अगर आप यहाँ केयर डेटा टाइप देते हैं आप यहाँ कोई कैरेक्टर रख सकते थे, अगर कोई फ्लॉट डेटा टाइप देते तो आप यहाँ फ्लॉट वैल्यू रख सकते थे, डबल देते तो आप डबल रख सकते थे। ठीक है, ओके, प्रीव जो है वो इस पॉइंटर का गेम है। ठीक है, यानी कि ये जो प्रीव आपको दिखाई दे रहा है वह यहाँ है। ये प्रीव क्या करेगा अभी हम लोग थोड़ी देर में देखेंगे, और ये जो नेक्स्ट है ये यहाँ का है। ठीक है, सो ये तीन चीज़ें आप बनाते हैं अपने डबली Linked List के एक Node में। अब याद रखिएगा कि ये जो इन्फो पार्ट है यहाँ आप एक से ज़्यादा वैल्यू रख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये इंट इन्फो आपने लिखा हुआ है तो यहाँ सिर्फ एक इंटीजर वैल्यू रहेगा, ये फर्दर छोटे छोटे चीज़ों में डिवाइड होकर यहाँ पे इंटीजर एक पार्ट में, इसके एक पार्ट में इंटीजर, एक पार्ट में कैरेक्टर, उस तरीके से भी आप रख सकते हैं।
ठीक है। सो, बात करते हैं कि स्ट्रक्ट Node स्टार प्रीव ये क्या करेगा, ये स्टार नेक्स्ट ये क्या करेगा, ये दोनों चीज़ें क्यों लाई गई हैं, ये दोनों चीज़ें क्या करती हैं। सो, हम लोगों ने पिछले वीडियो में जब हम लोग डबली Linked List पढ़ रहे थे तो हम लोगों ने देखा था कि इसका जो प्रीवियस पार्ट होता है ये क्या करता है, अपने पहले वाले Node का यानी कि पूरे Node का एड्रेस होल्ड करता है। और ये क्या करता है, ये जो कोड है ये कोड क्या कर रहा है, ये कोड एक पूरे Node को क्रिएट कर रहा है, ठीक है। सो, एक पूरे Node को क्रिएट करता है। ये जो स्ट्रक्ट आप Node देख रहे हैं ये कोड एक पूरे Node को करता है। और हम लोगों ने इस पॉइंटर को स्ट्रक्ट Node टाइप का बनाया। स्ट्रक्ट Node टाइप का हम लोगों ने इसको इसीलिए बनाया जिससे कि ये जो पॉइंटर है ये एक पूरे Node का एड्रेस होल्ड कर सके। यानी कि अगर इस पूरे Node का एड्रेस दो सौ है, अगर इसको आप यहाँ होल्ड करना चाहते हैं तो ये प्रीव भी स्ट्रक्ट Node टाइप का होना चाहिए, because हम लोग जानते हैं कि पॉइंटर जो होता है वह उसी डेटा टाइप के एड्रेस को होल्ड करता है जिस डेटा टाइप का वो पॉइंटर बना हुआ है, ठीक है। सो, अगर आप चाहते हैं कि ये जो प्रीव पॉइंटर है ये आपके इस पूरे Node का एड्रेस होल्ड करे तो उसके लिए आपको इसको स्ट्रक्ट Node टाइप का बनाना पड़ेगा। यानी कि आपने इस पॉइंटर को इतनी कैपेसिटी दे दी है कि एक पूरे स्ट्रक्ट Node एक ये इस पूरे का एड्रेस होल्ड करके रख सकता है। सिमिलरली नेक्स्ट में भी वही कॉन्सेप्ट है, ठीक है। सो, इस तरीके से आप एक Node को बना सकते हैं, ठीक है। हालांकि इसका मेमोरी एलोकेशन बाद में किया जाता है टेम्प के थ्रू मैलॉक फंक्शन का यूज़ करके, ओके, उसको हम लोग बाद में देख लेंगे। बट ये कोड है एक Node को रिप्रेजेंट करने का, ओके। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट के थ्रू मुझे पूछ सकते हैं। और हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि डबली Linked List आप पढ़ रहे हैं तो आपको Singly Linked List आना चाहिए, ठीक है। इससे क्या होता है कि आपको समझने में आसानी होगी। सो स्किप मत कीजिए, Data Structure का जो playlist है उसको स्किप मत कीजिए। वीडियो नंबर वन से लेकर सीरीज़ बाय सीरीज़ एक एक वीडियो को देखते चलिए। स्किप करेंगे तो आपको समझ में नहीं आने वाला है। Data Structure थोड़ा सा टफ पड़ता है स्टार्टिंग में जब फर्स्ट टाइम लोग पढ़ते हैं तब, ठीक है। हालांकि है ईजी, एक बार समझ में आ जाए तो फिर इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपको समझ में आना चाहिए और समझ में आए इसलिए आपको हर एक चीज़ को बारीकी से देखना पड़ेगा। किसी भी चीज़ को अगर आप स्किप करते हैं तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा। सो डबली Linked List अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपको Singly Linked List आना चाहिए। Thanks for watching this video.